यदि आप 20 रुपए में भरपेट खाना खाना चाहते हैं तो आपको कहीं और चाने की जुरुरत नहीं है आप सीधा सुजानपुर आजाईए यहां आपको 20 रुपए में स्वाद अनुसार भरपेट खाना मिलेगा और आप भी खाने के बाद उस खाने की तारीफ की बिनानने ही रह पाओगे जी हाँ हम बात कर रहे हैं सुजानपुर के मशूर सुभाष छोले भटूरे की साइकल पर रोजकार के साधन उपलप्त करने बाले सुभाष 20 रुपए में छोले भटूरे की प्लेट लोगों को खिला रहे हैं एक और जहां पूरे देश और परदेश में महंगाई का तड़का लगा है उसी बीच 20 रुपए में दो भटूरे और छोले की लाकर सुभाष चोधरी लोगों को सुभिदा दे रहे हैं साक्षातकार के दुरान सुभाष चोधरी ने बताया कि बीते दो वट्शों से बेस साइकल पर ही रोजाना छोले भटूरे बिक्री के लिए निकलते हैं और प्राते 9 बजे से दोपहर एक पचे तक इनकी बिक्री करके बुने बापस घर आ जाते हैं साइकल पर ही उन्होंने स्टोप लगा रखा है जहां पर गर्मा गरम भटूरे चने जिसमें प्याज चटनी, हारी मिर्च और इनका एक स्पेशल मसाला जो घर पर ही बनाय जाता है उसको डाल कर लोगों को खिलाते हैं और एक बार जो ये चने भटूरे की पलेट खा लेता है बे इनका पर्मनेंट कस्टमर बन जाता है उन्होंने बताया कि घर पर ही तमाम सामगरी बनाय जाती है प्रातर चार बचे से लेकर आट बचे तक इन्हें बनाने के तयारी होती है और फिर ठीक एक घंटे बाद इनक क्वाल्टी से समझोता नहीं किया और ना ही लोगों को महगाई की मार पड़े इसके लिए उन्होंने रेट भी नहीं बढ़ाए है उनका दो वर्ष पहले भी 20 रुपे रेट था और पर्तमान में भी 20 रुपे में छोले भटूरे की पलेट लोगों को परोशी जा रही है उ जब तक बे उनका ये रोजगार चलता रहेगा बे अपनी इसकारे से खुश हैं और लोगों को भी ये संदिश दे रहे हैं कि पैसा कमाने के लिए कोई भी कार्य छोटा बड़र नहीं होता महनत इमानदारी कहीं भी कभी भी की जा सकती है बस मन में कारे करने का चजबा होन क्या डिमार्ड कितने अभी की अंदर हो जो कितने बजे काम शुरू करते हैं चार बजे चुरू करते हैं मतलब क्या योज नाई की चाने बड़र बेचे जाना इकी सैकला पर एक पेट वता पालना है कोई दुगान बगारा करे सकते हैं दुगान ना क्रेया कोई देना अच्छा दो साथ दे मैं काम करता है ठीक है तो अंताजा लिया चलो भीक लेता है यह दो मारा मुक्ता चले यह दाड़ फुलका दाड़ फुलका है